इस वीडियो में हम टीजीटी 2016 बायोलॉजी का पेपर जो 31 जुलाई 2021 को आयोजित हुआ था उसको सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक है, भारतीय उपमहाद्वीप को किसमें सम्मिलित किया जाता है? तो देखिए, जो पैली आर्कटिक क्षेत्र है वो क्या है? वो उत्तरी अफ्रीकी और यूरोपीय क्षेत्र है। नियोट्रॉपिकल है वो दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र है, और ये इसके बाद क्या बचा, ये नी आर्कटिक क्षेत्र है जो ये उत्तरी अमेरिकी क्षेत्र है। तो यहाँ पर जो ओरिएंटल रीजन है ये कहलाता है भारतीय उपमहाद्वीप का क्षेत्र, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, हीमोग्लोबिन का वियोजन वक्र होता है। हीमोग्लोबिन का जो वियोजन वक्र होता है वो सिग्मॉइड कहलाता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से किसको उड़ने वाली मछली कहा जाता है? तो देखिए, जो एक्सोसीटस होती है इसको कहते हैं उड़ने वाली मछली, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जंतु अवनतिशील रूपांतरण दिखाता है? किसमें दिखाता है? तो ये हर्डमेनिया जो होता है वो अवनतिशील रूपांतरण दिखाता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के समस्त सजीव एवं निर्जीव घटकों के एकीकरण से बना तंत्र क्या कहलाता है? तो यह इकोसिस्टम कहलाता है, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केशिका गुच्छीय निस्यंद का लगभग 80% पुनः अवशोषित होता है, यह किन नलिकाओं में होता है? तो यह पीसीटी में माना जाता है, यानी कि समीपस्थ सम्मिलित नलिकाओं में, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। कौन सा कवक कॉपर की सूक्ष्म मात्रा भी पहचान लेता है और बायोएसेस में प्रयुक्त होता है? तो यहाँ पर जो सैक्रोमाइसिस सेरेविसी है, इसको जो ये जो कवक होता है ये कॉपर की सूक्ष्म मात्रा भी पहचान लेता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट माना जाएगा, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजियोस्पर्म विकसित हुए थे। एंजियोस्पर्म कब विकसित हुए थे? तो ये मीसोजोइक, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मीसोजोइक महाकल्प में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्किल नामक नीले रंग का रंजक प्राप्त होता है, तो ये किससे प्राप्त होता है? तो ये देखिए, जो सेट्रेरिया आइसलैंडिका है इससे नीले रंग का रंजक प्राप्त होता है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा। थोड़ा फास्ट तरीके से जो है इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि 125 क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो मटर में दल का पुष्प दल विन्यास होता है, किस प्रकार का होता है? तो ये वैक्सिलरी प्रकार का होता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा, वैक्सिलरी प्रकार का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्स कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? देखिए, जो नर्स सेल्स होती हैं वो रिक्सिया में पाई जाती हैं, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रिक्सिया में। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईसफ गोल किससे प्राप्त किया जाता है? ईसफ गोल जो होता है वो किससे प्राप्त किया जाता है? तो वो प्लांटेगो ओवेटा से प्राप्त किया जाता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जंतु में व्हील आर्गन उपस्थित होते हैं? व्हील आर्गन जो है एम्फीऑक्सिस में प्रेजेंट रहते हैं, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नाशय की डी कोशिकाएं तथा डी टू एफ कोशिकाएं क्रमशः श्रवण करती हैं। तो यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन बेस्ट माना जा रहा है तो वो होगा कि बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, अग्नाशयी सोमैटोस्टैटिन तथा पॉलीपेप्टाइड। इसके अलावा ए ऑप्शन को भी करेक्ट माना जा रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आयोग के द्वारा जो फाइनल आंसर की आएगी उसको देखने के बाद करेक्ट माना जाएगा। ये हमारा अपना एनालिसिस है, तो जो ये एनालिसिस के बाद हमने इस क्वेश्चन का आंसर पाया है, ये बी आंसर सही माना है। तो इसके बाद जो है जब फाइनल की आएगी उसको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर आयोग ने कौन सा आंसर सही माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कीट सैलाक उत्पन्न करता है? तो जो सैलाक उत्पन्न करता है वो होता है लैकीफेरा लैक्का, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे स्तनधारियों का युग कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो जो सीनोजोइक युग होता है उसको क्या कहते हैं? स्तनधारियों का युग यानी मैमल्स का इरा कहते हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीकरण लैक्टेट, एलानिन, ग्लिसरॉल, ग्लूकोज निम्नलिखित में से क्या दर्शाता है? तो ये जो रिएक्शन होती है पूरी, ये कहलाती है ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा, ग्लूकोनियोजेनेसिस। सिट्रस कैंकर नामक रोग होता है। सिट्रस कैंकर जो रोग होता है वो किससे होता है? वो जीवाणु से होता है, जैंथोमोनास जीवाणु से। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस के लार्वा में प्रथम तथा अंतिम निर्मोचन होता है। तो यहाँ पे मोल्टिंग पूछी जा रही है कि एस्केरिस के लार्वा में प्रथम और अंतिम जो मोल्टिंग होती है वो किस में होती है? तो यहाँ पर आंत्र में निर्मोचन होगा जो वो प्रथम और अंतिम बार होगा। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आंत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एम्ब्रियोफाइटा समूह के अंतर्गत आता है? एम्ब्रियोफाइटा समूह के अंतर्गत कौन सा आएगा? तो ये ब्रायोफाइटा आएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विनिषेचन की परिघटना सर्वप्रथम देखी गई थी, किसके द्वारा देखी गई थी? तो देखिए जो एस जी नवासीन थे इसके द्वारा डबल फर्टिलाइजेशन की सर्वप्रथम यह घटना देखी गई थी। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसके कारण मेढक का गैस्ट्रुलेशन एम्फीऑक्सिस के गैस्ट्रुलेशन से अधिक उलझा हुआ होता है? देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है ये बहुत ही इसमें मतलब क्लियर नहीं है, तो इसको आप वेट कर लीजिए। इसमें बिल्कुल भी कोई भी आंसर का जो क्वेश्चन का आंसर है वो बिल्कुल क्लियर नहीं है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेरीस अपने नाइट्रोजनस अपशिष्ट को किस रूप से नेफ्रीडिया से बाहर निकालता है? तो ये होता है अमोनिया, अमोनिया को बाहर निकालता है। और नेरीस क्या है? नेरीस एनेलिडा संघ का प्राणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा फल के पकने हेतु आवश्यक होता है? तो ये इथाइलिन जो होता है ये फल में पकने के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्विसीटम के तनों में प्रोटोजाइलम वाहिनिकाओं के विघटन से बनने वाला गुहा होता है। तो ये होता है केराइनल कैनाल। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया बुखार के उपचार में प्रयुक्त होने वाला क्विनीन प्राप्त होता है। तो ये किससे प्राप्त होता है? तो ये सिनकोना के छाल से प्राप्त होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉप्लियस लार्वा विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए जो नॉप्लियस लार्वा है वो क्या है? आर्थ्रोपोडा के सब फाइलम के जंतुओं में पाया जाता है, जैसे कि क्रैब्स हो गया, प्रांस हो गया। तो इसमें क्या है कि एंटीन्यूल्स, एंटीना और मैंडिबल्स दोनों यहाँ पर द्विशाखी होते हैं। तो यहाँ पर हमारे एनालिसिस के हिसाब से ए और डी दोनों सही होंगे, ठीक है, ए और डी। लेकिन यहाँ पर एक ही ऑप्शन कलेक्ट सेलेक्ट करना है, तो अब यहाँ पर कैसे करें, क्योंकि जो एंटीन्यूल्स होती हैं, एंटीना होती है और मैंडिबल्स होते हैं, ये तीनों क्या होते हैं? द्विशाखी होते हैं, ठीक है। तो तीनों जो है बाइरेमस होते हैं। तो यहाँ पर हमारे एनालिसिस के हिसाब से ए और डी दोनों सही होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युग्मक धानी संयुग्मन सामान्यतः पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो ये जाइगोमाइसिटीज में पाया जाता है, जो कि एक फंजाई का क्लास है। बी बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, जाइगोमाइसिटीज। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लघु बीजाणुधानी में टैपिटम सामान्यतः कितने स्तर का होता है? तो यहाँ पर जो लघु बीजाणुधानी होती है उसमें टैपिटम सामान्यतः एक स्तर का होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैमार्क ने अपने संग्रहित गुणों और वंशागति के सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए निम्न में से किस क्लासिकल उदाहरण का प्रयोग किया था? तो ये ये बहुत आसान क्वेश्चन है। तो ये जिराफ का जो उन्होंने उदाहरण के द्वारा ये प्रस्तुत किया था, यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरेलिया में उच्छ्वासित जलधारा कहाँ से वापस आती है?
तो इसमें से जो पर रेडिया है और इंटर रेडिया है इससे जलधारा वापस आती है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राणघाती जीन्स मुख्यतः अप्रभावी होती है इसलिए वह डॉट डॉट अवस्था में ही प्रभाव उत्पन्न करती है। तो यहाँ पर जो होमोजाइगस होगा, यहाँ पर ये करेक्ट आंसर होगा, समयुग्मजी होमोजाइगस, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैम पौधे रात में उत्पन्न करते हैं, क्या उत्पन्न करते हैं? तो ये मैलिक एसिड उत्पन्न करते हैं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा फिनोलिक हार्मोन्स है? तो देखिए जो एड्रेनल एड्रेनलिन हार्मोन है वो फिनोलिक हार्मोन की तरह कार्य करता है, तो यहाँ पर जो हमारे एनालिसिस के हिसाब से होगा वो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्ध गुणसूत्र जो विभाजित किंतु अपृथक सूत्र केंद्र द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो ये सिस्टर क्रोमेटिड्स कहलाते हैं, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोमट मिट्टी में मृदा कण अनुपात होता है। तो यहाँ पर देखिए जो 50% रेत हो गया और 50% सिल्ट हो गया या फिर दोनों हो गया, तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नीकरणीय प्रदूषक है? निम्नीकरणीय प्रदूषक कौन सा है? तो जो घरेलू मलजल है ये निम्नीकरणीय प्रदूषक है, डिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चतुर्कशाभीय चल बीजाणु जूस्पोर अवस्था पाई जाती है। तो ये जो अवस्था पाई जाती है ये यूलोथ्रिक्स में पाई जाती है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा, यूलोथ्रिक्स में। पुरकिंजे के तंतु उपस्थित होते हैं, पुरकिंजे के जो तंतु होते हैं वो हृदय में पाए जाते हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ जातियों में पाए जाने वाले समजात अंगों का कार्य स्पष्ट नहीं होता है, तो ये क्या कहलाते हैं? तो देखिए इस वाले जो क्वेश्चन का जो आंसर है ये भी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, तो यहाँ पर जो हमने एनालिसिस किया है उस हिसाब से तो अवशेषी अंग कहलाने चाहिए, तो यहाँ पर हम इसको डी मानकर चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोट्राइडल ऊतक निम्न में से किस जंतु का एक विशिष्ट लक्षण है? तो ये हिरुडिनेरिया ग्रैनुलोसा होता है, यानी जोंक जो होती है उसमें यह ऊतक पाया जाता है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लोरोप्लास्ट में अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो ये होता है आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज, सर्व सर्वाधिक मात्रा में ये पाया जाता है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे रेनडियर मांस के नाम से जाना जाता है? तो ये जो क्लेडिनोन, जो यहाँ पे सी ऑप्शन है, ये क्लेडोनिया रेंगीफेरा, यहाँ पर ये रेनडियर मांस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंथम हुकर का कोहार्ट आज के समकक्ष है, किसके समकक्ष है? तो ये जो है आर्डर के समकक्ष है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आर्डर के समकक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखिए मोनोसैकेराइड फ्रक्टोज है, पॉलीसैकेराइड सेलुलोज है, ठीक है, लेकिन जो डाइसैकेराइड है ये गैलेक्टोज, गैलेक्टोज जो है डाइसैकेराइड नहीं है, यानी कि ये मोनोसैकेराइड है। और यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर यही सी वाला जो ऑप्शन है यही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर मच्छर के मुखांग में निम्न में से कौन सा नहीं होते हैं? तो यहाँ पर जो मैक्सिली है और मैंडिबल्स है ये नहीं होते हैं, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित कुल में से किसमें बाह्यदल पुंज पेपस में परिवर्तित हो जाते हैं? देखिए जब प्लांट फैमिलीज की जब हमने वीडियो क्लास पढ़ी थी तो उसमें हमने पढ़ा था कि फैमिली जो कंपोजिटी होती है उसमें क्या होता है कि जो बाह्यदल पुंज होता है वो पेपस के रूप में होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कंपोजिटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइजोफोर में मिलता है, राइजोफोर किसमें मिलता है? तो ये जो सिलेजिनेला होती है उसमें ये राइजोफोर मिलता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्केंसिया में कैलिप्ट्रा विकसित होता है, तो ये किससे विकसित होता है? ये बेस ऑफ आर्किगोनियम, ठीक है, स्त्री धानी के तल से, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस काष्ठ को इस नाम से भी जाना जाता है, sap wood is also known as, किस नाम से जाना जाता है? तो ये एल्बर्नम के नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एल्बर्नम। समजातता को निर्देशित करती है, समजातता को क्या निर्देशित करती है? समान पूर्वज परंपरा, ठीक है, समान पूर्वज परंपरा। लेकिन देखिए अपसारी विकास भी कहीं कहीं मिल रहा है, तो ये यहाँ पर सी ऑप्शन भी हो सकता है और ए ऑप्शन भी हो सकता है, तो इसको भी आयोग के फाइनल आंसर के आने तक इंतजार करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलेजोगामी निषेचन होता है, चलेजोगामी जो निषेचन होता है वो किस में होता है? तो वो कैजुराइना में होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही है। लार स्नेहक की तरह कार्य करती है, लार एमाइलेज स्टोर्च को, स्टार्च को ग्लूकोज में बदल देती है, तो यही दोनों ऑप्शन सही लग रहे हैं, तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। एक तथा दो सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइला किस प्रकार के जीवन के लिए अनुकूलित होता है? यानी कि पाइला क्या होता है, जल में भी रहता है और जहाँ बालू होती है, जहाँ पे पानी नहीं होता है वहाँ पर भी रहता है, रह सकता है। तो इस प्रकार से ये क्या हो गया, एम्फीबिया हो गया, तो ये उभयचर कहलाएगा। तो ये किस प्रकार के लिए अनुकूलित है, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीते का पर्ण कुंचन यानी कि लीफ कर्ल रोग होता है किसके द्वारा होता है? तो ये विषाणु के द्वारा होता है, वायरस के द्वारा होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलीटीन गुणसूत्र की खोज निम्न में से किसने की थी? तो ये बालवियानी ने किया था, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में विद्युत तटस्थता बनाई रखी जाती है, तो यह कह रहा है कि किसके द्वारा यहाँ पर बताया गया है? तो ये जो हैमबर्गर फिनोमिनोन के द्वारा रक्त में विद्युत तटस्थता बनाई रखी जाती है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा लाइकेन है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से हमको सिलेक्ट करना है कि यहाँ पर कौन सा लाइकेन है। तो जो आइसलैंड मास है ये क्या है, ये एक लाइकेन है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनियो में कंकत क्लोम किस प्रकार के होते हैं? यानी कि जो टिनीडियम ऑफ यूनिया यूनियो है वो कह रहा है which type, किस प्रकार के होते हैं? तो ये होते हैं यू लैमिली ब्रैंक, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यू लैमिली ब्रैंक प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूग्लीना का जो क्लोरोप्लास्ट है कह रहा है किसका बना होता है? तो जो यूग्लीना का क्लोरोप्लास्ट है वो क्लोरोफिल ए और बी दोनों का बना होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें सामाजिक जीवन के शुरुआती साक्ष्य प्रमाण पाए गए हैं? तो देखिए ये क्रोमैग्नेन मानव में पाए गए हैं, लेकिन कुछ वैज्ञानिकों ने निएंडरथल मानव को भी माना है, तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है कि कौन सा आयोग क्वेश्चन को सही मानेगा। ठीक है, तो इसको भी आपको वेट करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अवशेषी अंग नहीं है? तो कौन सा अवशेषी अंग नहीं है? तो अस्थियां जो है वो अवशेषी अंग नहीं है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। सामान्य जो रॉक कबूतर है वो घोंसला नहीं बनाता है। Common rock pigeon does not build nest on, कहाँ पर नहीं बनाता है? तो ये पेड़ पर नहीं बनाता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्केंसिया के इलेटर होते हैं। मार्केंसिया के जो इलेटर होते हैं वो क्या होते हैं? द्विगुणित एवं आर्द्रताग्राही, यानी कि डिप्लॉइड एंड हाइग्रोस्कोपिक, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोजवुड का वानस्पतिक नाम है। जब टैक्सोनॉमी की हमने क्वेश्चन आंसर की सीरीज की थी तो उसमें हमने पढ़ा था कि रोजवुड का जो बोटानिकल नेम होता है वो क्या होता है? वो डलबर्जिया फोलिया होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डार्विन द्वारा जातियों का उद्भव में स्पर्धा के विचार को निम्न में से कहाँ से लाया गया था, यानी कहाँ से लिया गया था? तो ये वेलस के विचारों के द्वारा लिया गया था, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में विदलन होता है। मेढक में विदलन कैसे होता है? अभी जो हमने टाइप्स ऑफ एक्स की वीडियो क्लास पढ़ी थी तो उसमें हमने क्या पढ़ा था? अनइक्वल होलोब्लास्टिक, ठीक है, होलोब्लास्टिक एंड अनइक्वल। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पूर्ण भंजी तथा असमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which types of joints are found in the pectoral and pelvic girdle of frog from the following? तो यहाँ पर जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बॉल एंड सॉकेट, कंदुक और सॉकेट। किस प्रकार की संधि मिलती है? कंदुक और सॉकेट प्रकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण फेरिटीमा का रक्त लाल होता है? फेरिटीमा क्या है यहाँ पे? केचुए का यहाँ पे पूछ रहा है। फेरिटीमा पास्थुमा का रक्त लाल किस प्रकार से होता है, क्यों होता है? तो यहाँ पर देखिए जो इंटरसेलुलर हीमोग्लोबिन है, ठीक है, इस प्रकार से इसका जो रक्त होता है वो लाल होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। यूरोमैस्टिक्स का सामान्य नाम है। जब वर्टिब्रेट्स में हम पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि जो यूरोमैस्टिक्स होती है उसको क्या कहते हैं? कटीली पुच्छ छिपकली के नाम से जानते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे स्पाइनी टेल्ड लिजार्ड के नाम से इसको जानते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोलियोडॉन में लॉरेंजनी की एम्पुली का क्या कार्य होता है? तो ये जो होता है वो क्या होता है? थर्मोरिसेप्टर का कार्य होता है, ताप सुग्राही। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कसाभिक युक्त चल कोशिकाओं का सर्वथा अभाव होता है, किसमें होता है? तो यहाँ पर देखिए ये एल्गी से क्वेश्चन लिया गया है। तो यहाँ पर जो अभाव होगा वो होगा साइनोफाइसी में। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, साइनोफाइसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न जंतुओं में से किसमें आहार नलिका नहीं होती है? एलिमेंट्री कैनाल किसमें नहीं होती है? तो टिनिया में नहीं होती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट डॉट एक कृत्रिम ऑक्सीजन है। तो जो एक कृत्रिम ऑक्सीजन है वो कौन सा है? वो नेफ्थालीन एसिटिक एसिड है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नेफ्थालीन एसिटिक एसिड। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्राणु की पूंछ निम्न में से किसकी बनी होती है? तो यहाँ पर भी देखिए बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है बुक्स में भी। तो यहाँ पर जो है मैं जो हमने एनालिसिस किया है उसमें से दो ऑप्शन निकल के आ रहे हैं, एक माइक्रोट्यूब्यूल भी निकल के आ रहा है, माइक्रोट्यूब्यूल, और एक सेंट्रियोल भी निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर भी इसको वेट करना पड़ेगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट मान रहा है आयोग, क्योंकि उत्तर प्रदेश आयोग को आप जानते ही हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोलिसिस के संबंध में क्या सही नहीं है? क्या सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिए ये कह रहा है केवल ऑक्सी जीवों में होता है, यही गलत हो गया, पहला ऑप्शन ही मतलब ये सही नहीं है। ऑक्सी और अनाक्सी, ग्लाइकोलिसिस क्या होता है? ऑक्सी और अनाक्सी दोनों प्रकार की श्वसन क्रियाओं का प्रथम स्टेप होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन कह रहा है मतलब कि सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैलीमोन में संतुलनाणु किस उपांग के अंदर उपस्थित होते हैं? स्टेटोसिस्ट यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो देखिए जो पैलीमोन है उसमें से जो एनिटिनुल है ये उपांग के अंदर उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एनिटिनुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोथेलियम इससे संबंधित है, किससे रिलेटेड है इंडोथेलियम? तो जो बीजांड का आंतरिक आवरण होता है यानी inner most integument of ovule, इससे संबंधित होते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। टी एच मॉर्गन ने अपने सभी आनुवंशिक कार्यों के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया था? तो ये ड्रोसोफिला मक्खी का जो है प्रयोग किया था उन्होंने, और इसी पे सब उन्होंने अपने पूरे एक्सपेरिमेंट किए थे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ड्रोसोफिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूकैरियोटिक कोशिका के कोशिका अंगक गतिमान किए जाते हैं। The cell organelles of eukaryotic cells are moved by, किसके द्वारा? तो यहाँ पर देखिए बोथ हो जाएगा ऑप्शन सी, एक्टिन तंतुओं तथा सूक्ष्म नलिकाओं दोनों के द्वारा, actin filaments and microtubules. Next question है, डॉट डॉट में अलैंगिक बीजाणु सामान्यतः नहीं पाए जाते हैं, किसमें नहीं पाए जाते हैं? Asexual spores are generally not found in Agaricus. तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के द्वारा अवशोषित मृदा जल को कहा जाता है। तो देखिए इसमें से एग्रीकल्चर से भी काफी क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं, दो तीन क्वेश्चन हैं जो पौधों के द्वारा अवशोषित मृदा जल को कहा जाता है। प्लांट एनाटॉमी में भी इसको शामिल किया जा सकता है। तो यहाँ पर क्रेसॉर्ड, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में गेहूं के रतुआ रोग के वार्षिक पुनरावृत्ति का किसने वर्णन किया था? यानी कि यहाँ पे क्या पूछ रहा है, rust of wheat in India के बारे में पूछ रहा है, कौन से जो साइंटिस्ट थे इन्होंने वर्णन किया था? तो ये केसी मेहता थे, ठीक है, केसी मेहता, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। पाइनस का बीजांडी शल्क हिस्सा है, ovaliferous scales of Pinus is a part of, किसका हिस्सा है? तो ये मेगा स्पोरोफिल्स का हिस्सा है, यानी कि गुरु बीजाणुपर्ण का हिस्सा है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट डॉट डैश का मुख्य कार्य द्रव्य को संवेष्टित कर आंतरकोशिकीय लक्ष्य तक पहुंचाना या कोशिका के बाहर श्रवण करना है, किसका? तो यहाँ पर जो गाल्गी बॉडी है इसका मुख्य कार्य द्रव्य को संवेष्टित कर आंतरकोशिकीय लक्ष्य तक पहुंचाना या कोशिका के बाहर श्रवण करना है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, गोल्गी बॉडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को मनाया जाता है, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा कथन विषाणुओं के संबंध में कह रहा है गलत है? तो देखिए जो विषाणु होते हैं यहाँ पर कौन सा ऑप्शन गलत होगा? विषाणु अविकल्पी परजीवी होते हैं, जीवित कोशिका के अंदर द्विगुणित होने वाला अकोशिकीय जीव है, विषाणु मृतोपजीवी होते हैं। तो यहाँ पर यही सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि किस संबंध में, विषाणुओं के संबंध में गलत है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही होगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन में लैंगिक जनन का संपादन होता है। देखिए जो लाइकेन होते हैं वो क्या है, शैवाल और कवक दोनों के साहचर्य से मिलकर बनते हैं, लेकिन यहाँ पर जो लैंगिक जनन होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, वो सिर्फ फंजाई के द्वारा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कवक के द्वारा। निम्न में से कौन सा अंबर कहलाता है? देखिए बहुत डीपली क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं, जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा बुक से अध्ययन किया होगा उन्हीं के लिए ये क्वेश्चन आसान हुए होंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कौन सा अंबर कहलाता है, तो यहाँ पे U A G C option यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक वायु प्रदूषक है? प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट पूछे जा रहे हैं, यानी कार्बन, गंधक और नाइट्रोजन के जो डाइऑक्साइड हैं ये क्या है, ये प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है? तो जो CO2 होती है वो क्या करती है, ग्रीन हाउस गैस, इसी से टेम्परेचर बढ़ रहा है अर्थ का। तो कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है? CO2, carbon dioxide. यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नियोप्लाइना जोड़ने वाली कड़ी है, इसको हमने पढ़ा था जब अपनी क्वेश्चन आंसर की सीरीज की वीडियो क्लास हमने की थी, तो उसमें हमने देखा था कि एनेलिडा और मोलस्का जो नियोप्लाइना है ये इसके बीच की कड़ी है, जोड़ने वाली कड़ी है। इसका मतलब होता है कि इस एनेलिडा और मोलस्का दोनों के गुण पाए जाते हैं इसमें, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें अपराइट पिरामिड पाया जाता है? तो इसमें से ऑप्शन करेक्ट होगा ऊर्जा में। ऊर्जा में अपराइट पिरामिड पाया जाता है, एनर्जी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारा मछली के पेडिसलेरी का मुख्य कार्य होता है। तो इस वाले क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कि इसमें से सबसे करेक्ट आंसर माना जाएगा कैप्चरिंग का, ठीक है, पकड़ने का। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पौधों में से किसमें मूल ग्रंथिका राइजोबियम द्वारा नहीं बनाई जाती है? तो यहाँ पर जो कैजुराइना ग्ला, ग्लाइका है यह मूल ग्रंथिका राइजोबियम द्वारा नहीं बनाई जाती है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन को सही माना जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धसूत्रण के प्रोफेज फर्स्ट में निम्नलिखित में से क्या नहीं होता है? क्या नहीं होता है? गुणसूत्रों का संघनन, समजातों का युग्मन, किएजमा का निर्माण या फिर विसंयोजन। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सेग्रीगेशन। क्या नहीं होता है? सेग्रीगेशन नहीं होता है, क्योंकि ये मियोसिस की जो है फर्स्ट स्टेज ही होती है प्रोफेज फर्स्ट, तो यहाँ पर सेग्रीगेशन नहीं होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह एक बीजपत्री जिसके तने में असंगत द्वितीयक वृद्धि होती है, जो मोनोकॉटिलिडन्स होता है। जब हमने प्लांट फैमिली पढ़ी थी तो उसमें हमने पढ़ा था फैमिली लिलिएसी में, तो उसमें जो ड्रेसिना है उसमें क्या होता है? सेकेंडरी असंगत द्वितीयक वृद्धि होती है, बाकी किसी में नहीं होती है। तो यहाँ पे ड्रेसिना करेक्ट ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की सर्वोत्तम परिभाषा है। विकास की सर्वोत्तम परिभाषा क्या है? संशोधन युक्त संतानें, ठीक है, डिसेंट विद मॉडिफिकेशंस। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल एस्परजिलस नाइगर से उत्पादित नहीं होता है? तो देखिए जो गैलिक अम्ल होता है ये एस्परजिलस नाइगर से उत्पादित नहीं होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिर्डल्ड लीफ ट्रेसेस विशिष्ट लक्षण है, ये किसका लक्षण है? तो ये साइकस का विशिष्ट लक्षण होता है, ठीक है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए से आरएनए अणु के अनुलेखन में सम्मिलित रो तत्व होता है। तो ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा प्रोटीन, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ जीव तापमानों के व्यापक परास यानी जो चरम सीमा है वो सहन कर सकते हैं और खूब बढ़ते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं पृथुतापी। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकस के बीजांड में निम्नलिखित ऊतकों में से कौन सा हैप्लॉइड है? तो यहाँ पर जो भ्रूण पोष होता है, एंडोस्पर्म होता है, ये क्या है? ये हैप्लॉइड है।
उल्टा वल्कुटीय संवहन बंडल डॉट डॉट में मिलता है, किस में मिलता है? तो ये मिलता है निक्टैंथस में। निक्टैंथस में उल्टा वल्कुटीय संवहन बंडल मिलता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियोसोम बना होता है, न्यूक्लियोसोम किसका बना होता है? तो ये डीएनए और हिस्टोन का बना होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से फैसियोला के किस डिंभक अवस्था अवस्था से कई डिंभक उत्पन्न नहीं हो जाते हैं? डिंभक का मतलब यहाँ पे लार्वा की लार्वल स्टेज पूछी जा रही है। तो यहाँ पर जो देखिए करेक्ट आंसर जो माना जाएगा वो माना जाएगा सरकेरिया। ठीक है, सरकेरिया अवस्था से कई डिंभक उत्पन्न नहीं होते हैं, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके कारण स्पंज में पुनर्जनन की क्षमता होती है? स्पंजों में रीजनरेशन की क्षमता किसके कारण होती है, पुनर्जनन की क्षमता? तो ये होती है किसके कारण? आर्कियोसाइट्स के कारण। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलेय विभव सदैव होता है, सदैव कैसा होता है? निगेटिव होता है, नकारात्मक होता है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओबेलिया में सिनोसारक होता है, ओबेलिया में सिनोसारक कैसा होता है? तो ये ट्यूबलर और लिविंग होता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नलीदार और जीवित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूपात्मक द्विरूपता के थैलस में पाया जाता है, किसके थैलस में पाया जाता है? तो यहाँ पर जो है इसका भी कुछ बहुत ज़्यादा करेक्ट आंसर नहीं मिल पा रहा है, लेकिन फिर भी जो हमारा एनालिसिस है उसके हिसाब से यूलोथ्रिक्स में ये पाया जाता है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्टिनो स्टील किस में पाई जाती है? एक्टिनो स्टील जो पाई जाती है वो लाइकोपोडियम, देखिए यहाँ पर सभी जो है लाइकोपोडियम के यहाँ पे स्पीसीज दे दिए गए हैं। अब इसमें से चुनना है कि एक्टिनो स्टील किस में पाई जाती है, तो जो बेस्ट आंसर है वो है लाइकोपोडियम सिरेटम में पाई जाती है। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदर्श परीक्षार्थ संकरण में प्रभावी फिनोटाइप वाले पौधे का फिनोटाइप वाले पौधे से संकरण किया जाता है, किस फिनोटाइप वाले पौधे से? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अप्रभावी। ठीक है, प्रभावी फिनोटाइप वाले पौधे का अप्रभावी फिनोटाइप वाले पौधे से संकरण किया जाएगा, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि की उपस्थिति बेजोड़ लक्षण है। तो ये वर्टिब्रेट की होती है, कशेरुकियों की होती है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलचट्टा के रुधिर संवहन तंत्र विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? तिलचट्टा का मतलब यहाँ पे कॉकरोच के बारे में पूछा जा रहा है कि कौन सा करेक्ट नहीं है यहाँ पे। तो देखिए इसका रक्त हीमोलिम्फ कहलाता है, तेरह चैम्बर होते हैं, श्वसन वर्णक अनुपस्थित है, स्पंदी कोश अनुपस्थित है, यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे ये करेक्ट होगा। जीनोफोर नाम है, जीनोफोर किसका नाम है? तो ये जो बैक्टीरिया के डीएनए का नाम होता है जीनोफोर, ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जीनोफोर नाम है बैक्टीरिया के डीएनए का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरचना के अनुसार एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कितने पृथक रूपों में मिलता है? तो ये दो रूपों में मिलता है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमस्तिष्क मलेरिया का कारण है। सेरेब्रल मलेरिया किसके कारण होता है? तो ये प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम के कारण होता है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेकिया अवस्था के जीवन चक्र में मिलती है, किसके जीवन चक्र में मिलती है प्ले, प्लेकिया अवस्था? तो ये वॉलवॉक्स के जीवन चक्र में मिलती है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वॉलवॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पैरामीशियम की किस प्रजाति में जूक्लोरेला शैवाल सहजीवी होता है? तो ये प्लाज्म पैरामीशियम की जो प्रजाति है वो बर्सेरिया, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बर्सेरिया। पारिभाषिक शब्द ब्रायोफाइटा को सर्वप्रथम किसने प्रवर्तित किया था? तो यहाँ पर साइंटिस्ट का नाम यहाँ पे बताना है कि किसने परिवर्तित किया था, तो ये ब्राउन नामक साइंटिस्ट ने किया था, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव द्रव्यी तंतु के दो विपरीत सिरों पर स्थित अंतर्द्रव्यी जालिका की दो सिस्टर्नियों को जोड़ने वाली नलिकाओं को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं डेस्मोट्यूब्यूल्स, तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कीट अपने भोजन को तरल करके ग्रहण करता है? तो इसमें से जो मक्खी होती है ये अपने भोजन को तरल करके ग्रहण करती है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, हाउस फ्लाई। कसाभिक की संख्या एवं स्थिति के आधार पर विब्रियो कॉलरी होती है। विब्रियो कॉलरी कैसी होती है? जो विब्रियो कॉलरा होता है उसका क्या होता है, एक कसाब होता है, एक फ्लैजिला पाया जाता है, तो ये मोनोट्राइकस हो गया, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिस्कंदक मिश्रित मानव रक्त को यदि अपकेंद्रीय किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा सर्वप्रथम अपकेंद्रण नली के तल पर बैठ जाएगा? ठीक है, ये ये देखिए कॉमन सेंस वाले भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, यानी कि स्टूडेंट्स के समझ के ऊपर है कि वो किस प्रकार का आंसर यहाँ पर बताता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा रक्ताणु, इरिथ्रोसाइट्स सर्वप्रथम जो है अपकेंद्रण नली के तल पर बैठ जाएगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, खाद्य जाल में लकड़बग्घा तथा गिद्ध होते हैं, ये क्या करते हैं? मरे हुए जीवों को खाते हैं ना, तो उनको साफ करते हैं, तो यहाँ पर ये क्या कहलाएंगे? अपमार्जक कहलाएंगे। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हमने TGT Biology 2016 के 125 क्वेश्चन को यहाँ पर हमने सॉल्व किया है। फाइनल रिजल्ट आने तक इनको ही बिल्कुल सही मत मानिएगा, इसमें से कुछ कुछ देखिए, मतलब बहुत क्वेश्चनों में तो सब सही हैं, लेकिन दो चार क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जिनमें से आयोग के द्वारा जो बताया गया जाएगा वही सही माना जाएगा। तो इस प्रकार से जो 125 क्वेश्चन है इनमें से हमने बहुत ही सत्यता बरतने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी दो चार क्वेश्चन में से कुछ क्वेश्चनों में आगे पीछे हो सकता है। तो वो जो है जब आयोग की जब साइट्स आएगी, की साइट्स आएगी, प्रश्नावली जब उत्तरमाला आएगी, तो उससे जो है पूरा सही प्रकार से पता चल पाएगा कि आयोग ने कौन से क्वेश्चन का आंसर सही माना है।